अब जो नेक्स्ट थ्योरी है leadership की वो है leader member exchange theory. Leader member exchange theory. एक पुराना बिलीफ ये था leadership थ्योरीज के बारे में कि लीडर्स जो हैं वो ऑल एम जो followers हैं या जो उनके एम्प्लॉय हैं वो उनको इक्वल ट्रीट करते हैं। ये एक अजम्पशन था या ऐसा माना हुआ था। बट जैसे जैसे आपका group बड़ा हो जाएगा, आपके नंबर ऑफ followers ज़्यादा हो जाएंगे, तो आप ये मान लीजिए कि leader जो है वो सारे followers को इक्वल टाइम नहीं दे सकता। इसलिए क्या होता है कि रिसोर्सेज, टाइमिंग, प्रिविलेज, इन सब के बेसिस के ऊपर दो group बन जाते हैं। एक वो group है जो leader के क्लोज है, उसको हम बोलेंगे in-group, और एक वो group है जो leader से थोड़ा सा दूर है और इतना क्लोजली टच में नहीं है, उनको हम बोलेंगे out-group. और सिंपल जो in-group members हैं उनको हमेशा leader का जो टाइमिंग है, attention है, प्रिविलेज है, वो ज़्यादा मिलेगा। और जस्ट अपोजिट जो out-group members हैं उनको leader की तरफ से इतना ज़्यादा टाइमिंग या प्रिविलेज नहीं मिल पाता है। अब अगर मैं यहाँ पे एक एग्जाम्पल दूं तो आप देखिए कि हमारे कंट्री के जो प्राइम मिनिस्टर हैं नरेंद्र मोदी जी, उनके अगर हम सबसे क्लोज लीडर्स की बात करें तो उनमें नंबर वन नाम जो आएगा वो हमारे होम मिनिस्टर साहब जो है अमित शाह जी, उनका नाम आएगा। और वो उनके सबसे क्लोज नेताओं में से एक है। तो यहाँ पे आप देखिए एक इम्पॉर्टेंट चीज़ कि in-group में और out-group में कौन से लोग होते हैं। तो in-group के अंदर नॉर्मली वो followers होते हैं जो मतलब सिमिलर टू leader होते हैं और उनके बीच में जो है वो कुछ कॉमन चीज़ जो है उनके personality कैरेक्टर्स जो हैं वो उनसे मैच होते हैं leader से।
तो हमने बात की नरेंद्र मोदी जी की और अमित शाह जी की, तो आप उनको देखिए कि वो दोनों गुजरात बैकग्राउंड से है और दोनों का लैंग्वेज, खाने पीने का जो कल्चर है वो बिल्कुल सेम है और उन्होंने अपने जो यंग लाइफ से जो भी उन्होंने अपनी पॉलिटिक्स स्टार्ट की तो वो साथ में की हुई है। तो ये एक बड़ा रीज़न बनता है कि वो उनके सबसे क्लोज leader हैं, क्योंकि दोनों का बैकग्राउंड सेम है, दोनों गुजरात से हैं और अमित शाह जी वहाँ पे भी मोदी जी की जो चीफ मिनिस्टर जिस समय थे उनकी मिनिस्ट्री के अंदर वो शामिल थे, वहाँ का जो पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशन था उसमें वो शामिल थे। तो इस कारण से leader के सिमिलर ट्रेट्स अगर किसी के हैं और personality कैरेक्टर्स अगर सिमिलर हैं, मैच हो रहा है, तो उसके इन group में शामिल होने के चांस ज़्यादा है। तो इस थ्योरी के अंदर क्या सामने आता है, leader सबको सेम टाइमिंग नहीं दे सकते हैं, सेम प्रिविलेज नहीं दे सकते हैं, इसलिए इन group और आउट group दो group बन जाते हैं और इन group में वो मेंबर होते हैं जिनकी personality ट्रेट्स और सिमिलरिटीज़ विथ leader हैं, उनको ज़्यादा टाइमिंग और प्रिविलेज मिलता है leader का। और आउट group में वो मेंबर हो जाते हैं जो leader के इतने ज़्यादा क्लोज नहीं है या फिर थोड़े से डिफरेंट personality ट्रेट हैं और अपोजिट हैं leader के वो। और ये एक सिंपल सी बात है कि जो इन group members होते हैं उनमें सेटिस्फैक्शन, जॉब सेटिस्फैक्शन ज़्यादा होता है और जो आउट group members होते हैं उनमें थोड़ा सा जॉब छोड़ने का चांसेस जो है वो ज़्यादा मिलेगा और सेटिस्फैक्शन लेवल भी उनका कम होगा।